आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पेपर डोसे की रेसिपी, जो बनाने में काफ़ी ज़्यादा आसान है और खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी और कुरकुरा भी है। बनाने में ही काफ़ी ज़्यादा आसान है और अगर आपने आज से पहले कभी डोसा ट्राई नहीं किया है तब भी आप इसको परफेक्ट तरीके से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि इसको हमें कैसे बनाना है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले आप कोई भी कटोरी या एक कप सेट कर लीजिए, उस हिसाब से हमें यहाँ पर मेजर करना है। तो मैं यहाँ पर एक कटोरी यहाँ पर उड़द की दाल ले रही हूँ। ये बिना छिलके वाली उड़द की दाल है, ये मार्केट में आपको ईजिली मिल जाएगी। तो हमें यहाँ पर एक कप उड़द की दाल ले लेनी है। साथ में यहाँ पर तीन कटोरी यानी कि तीन कप जितने ही हमें यहाँ पर चावल लेने हैं। चावल आप लो क्वालिटी के आप यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, उससे जो हमारा डोसा है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनेगा। साथ में मैं यहाँ पर एक चौथाई कप चना की दाल ले रही हूँ और एक चम्मच हमने यहाँ पर मेथी दाना ले लिया है। मेथी दाना डालने से डोसा जो है काफ़ी कुरकुरा बनता है और अच्छा बनता है। तो हमें यहाँ पर पानी डालकर इसको अच्छे से वॉश कर लेना है। ध्यान रखिएगा मेजर बराबर कीजिए। सबसे पहले डोसा बनाने के लिए हमें यहाँ पर बैटर को परफेक्ट बनाना होता है। जब बैटर अगर परफेक्ट है तो हमारा डोसा भी काफ़ी अच्छा बनता है। तो यहाँ पर हमें सभी दालों को अलग अलग भिगाना है। मैंने यहाँ पर चावल, उड़द की दाल और चना दाल और साथ में मेथी दाना को मिक्स किया है और उड़द की दाल और चावल को दोनों को अलग अलग भिगाया है। तो आप भी इसको अलग अलग ही भिगाइए ताकि पीसने में हमें आसानी हो और ज़्यादा परेशानी नहीं हो। तो इसी तरीके से हमें इसके अंदर हमें पानी डालकर अच्छे से इसको भिगोकर छोड़ देना है। करीब करीब इसको हमें छः घंटे तक भिगोना है। तो आप देख सकते हैं हमने इसको इसके अंदर पानी डाल दिया है और छः घंटे के लिए आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए। तो छः घंटे बाद आप देख सकते हैं दाल जो है उड़द की दाल आप देख सकते हैं इस तरीके से फूल कर तैयार हो चुकी है और काफ़ी अच्छे से ये भीग चुकी हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर थोड़ा सा पानी हम निकाल देंगे। पूरा पानी हमें नहीं निकालना क्योंकि पीसने के अंदर हमें थोड़ा सा पानी की ज़रूरत होती है। तो हम आधा कप जितना पानी इसके अंदर हम रहने देंगे और इसके अंदर ग्राइंडिंग जार के अंदर इसको हमें डाल देना है। साथ में इसको एकदम से फाइन पीस लेना है। ध्यान रखिए मिक्सी को एक साथ लगातार नहीं चलाना है, मिक्सी को ज़्यादा गर्म नहीं होने देना है, नहीं तो इसके अंदर बैटर के अंदर खटास आ जाती है जो लोगों को पसंद नहीं आती है। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। मिक्सी को थोड़ी देर बंद कर दीजिए, उसके बाद थोड़ी देर चलाइए। इस तरीके से आप इसको चलाएंगे तो जो बैटर है हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होगा और हमारा डोसे का बैटर है वो परफेक्ट बनेगा, उसके अंदर खटास भी नहीं आएगी। एक बार आप इस बैटर को बना लेंगे तो आप सात दिन तक आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब हम इसी तरीके से चावल को भी पीस लेंगे। चावल को भी एकदम फाइन हमें पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं एक भी चंक्स इसके अंदर नहीं है, यानी कि एकदम परफेक्ट ये पीस कर तैयार हो चुका है। तो हमने जिसे दाल जिस बर्तन में हमने ली थी, निकाली थी, उसी बर्तन में हमने चावल का जो पेस्ट है वो भी हमने इसके अंदर डाल दिया है। अब हम चना दाल को भी इसी तरीके से ग्राइंड कर लेते हैं। तो इसके अंदर भी थोड़ा एक्स्ट्रा पानी है तो हमें निकाल देना और थोड़े से पानी के साथ हमें इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। तो आप देख सकते हैं दाल को भी हमने अच्छे से पीस लिया है। अब इसको भी हमें इसी बैटर के अंदर डाल देना है।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसको अच्छे से डालने के बाद अच्छे से इसको चम्मच की सहायता से मिक्स कीजिए। एक बार जब अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद हम इसको थोड़ा हाथों से फेंटेंगे, जिससे कि खमीर अच्छे से उठेगा और हमारा ये परफेक्ट बैटर बनेगा। तो इस तरीके से हमें इसको जो है थोड़ा सा चम्मच निकाल देना है और थोड़ा ढक्कन के अंदर भी थोड़ा दाल का पेस्ट लगा हुआ था वो भी इसके अंदर हमने मिक्स कर लिया है। और अभी इसको जो है हाथों से अच्छे से फेंटिए, जिससे कि इसके अंदर खमीर अच्छे से उठता है। जब भी हम इसको हाथों से फेंटते हैं और अच्छे से इसको मिक्स करते हैं तब फर्मेंटेशन अच्छी होती है। तो इस तरीके से हमें जो है हाथों से पूरी तरीके से मिक्स करना है। तो अभी हमें इसके अंदर ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अब इसको ढककर छोड़ दीजिए। सात से आठ घंटे के लिए आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए। सात से आठ घंटे में ये परफेक्ट एकदम से फर्मेंट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं, देखिए सात से आठ घंटे में एकदम से फर्मेंट हो होकर तैयार हो चुका है। तो दोस्तों मौसम पे भी डिपेंड करता है कि कितनी देर में फर्मेंट होगा। अगर गर्मी का मौसम है तो ये जल्दी फर्मेंट होगा, करीब करीब पाँच घंटे में ये फर्मेंट होकर तैयार हो जाता है। तो और ठंड का टाइम है तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा भी ले सकता है, करीब करीब बारह से चौदह घंटे भी ये ले सकता है। तो अब आप देख सकते हैं बैटर जो है हमारा काफ़ी हल्का हो चुका है। बाकी का बैटर आप थोड़ा स्टोर कर दीजिए और मैंने जितना डोसा हमें बनाना है उतना बैटर आप निकाल कर तैयार कर लीजिए। एक दूसरे बाउल में हमने यहाँ पर बैटर को ले लिया, उसके अंदर हमें नमक डाल देना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप इसको इसके अंदर आपको पानी की ज़रूरत लगे तो आप पानी ज़रूर डालिए। थोड़ा सा घोल पतला होना चाहिए, एकदम से गाढ़ा नहीं होना चाहिए। अब तवे को अच्छे से गर्म कीजिए। गर्म करने के बाद हमें इसके ऊपर पानी के छींटे डालना है और अच्छे से कपड़े से पोंछ लेना है। ये प्रोसेस आपको बार बार करना है, इस बात का ध्यान रखिए। इससे तवा जो है एकदम से ज़्यादा गर्म नहीं होगा और हमारा जो डोसा है काफ़ी अच्छे से बनेगा। तो थोड़ा सा बैटर इसके ऊपर डाल दीजिए और इस तरीके से हमें पतला पतला चारों तरफ से इसको फैला लेना है। और उसके बाद आप गैस को वापस से हाई कर लीजिए और एक से डेढ़ मिनट में ही अच्छे से कुक हो जाएगा। तो हमें डोसे को जो है दोनों तरफ नहीं पकाना है, एक ही तरफ पकाना है। साउथ इंडियन जो डोसे होते हैं वो एक ही तरफ कुक होते हैं, बाकी की स्टीम से ही ये अच्छे से कुक हो जाते हैं। तो नीचे से जब ये पूरी तरीके से क्रिस्पी हो जाए तब हमें इसको निकाल लेना है। फिर इसी तरीके से तवे को ठंडा करना है, पानी के छींटे देकर अच्छे से इसको पोंछ लेना है। तो ध्यान रखिए ज़्यादा ऑयल नहीं लगाना है हमें डोसे के ऊपर, इस बात का भी आप ध्यान रखिए। और इसको पतला पतला इस तरीके से फैला लीजिए। आपने अगर इसको ट्राई नहीं किया है तो दो से तीन डोसे आपके बिगड़ेंगे, उससे ज़्यादा आपके नहीं बिगड़ेंगे। खाली ध्यान रखना है कि तवा ज़्यादा गर्म नहीं हो एक साथ, जब भी आप इसको बनाएं तब इस एक साथ तवा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। ऑयल ज़्यादा नहीं लगाए, इस बात का ध्यान रखिए। ज़्यादा ऑयल लगाएंगे तो जो डोसा है वो ज़्यादा ऑयली हो जाएगा और कम ऑयल लगाएंगे तो डोसा जो है वो चिपकने लगेगा। तो इस बात का आप अच्छे से ध्यान रखिए। अगर आपके बैटर के अंदर कभी खटास लग जाती है तो आप इसके अंदर नारियल के दूध का जो पाउडर मिलता है, मार्केट में मिलता है, आप उसका इस्तेमाल कीजिए। बैटर के अंदर जो आप डाल उसको डाल दीजिए, जिससे कि आपका जो बैटर है खटास नहीं पकड़ेगा और वो अच्छा रहेगा। तो इस तरीके से आप इसको बहुत ही अच्छे तरीके से डोसा जो है बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैं इसको नारियल की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। इसकी चटनी का वीडियो मैंने पहले भी डाला हुआ है।
अपने चैनल पे इसको डाला हुआ तो आप उसको देख सकते हैं। और देख सकते हैं देखिए काफ़ी कुरकुरा और क्रिस्पी हमारा जो डोसा है बनकर तैयार हो चुका है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और अच्छा लगता है। और अगर आप इसको मसाला डोसा बनाना चाहते हैं तो आप इसके अंदर आलू का मसाला लगा लीजिए ताकि ये मसाला डोसा बन जाए। तो ध्यान रखिए जब भी आप इसको डोसा बनाएं तभी आप नमक उसके अंदर सारे बैटर के अंदर नहीं डालें। नमक डाल के हमें बैटर को स्टोर नहीं करना है। आप इसको ऐसे ही स्टोर करेंगे तो आपका बैटर एक हफ्ते तक अच्छा रहेगा। और एक हफ्ते तक आप इसको जब भी एयर टाइट कंटेनर में आप इसको बैटर को डाल के रखिए, जिससे कि आपका जो बैटर है काफ़ी ज़्यादा दिन तक टिकेगा। तो उम्मीद है दोस्तों आज का वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। और इसी तरीके की नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो हम अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए आप इसको बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। जय श्री कृष्ण।